का धन्यवाद देना चाहता हूं मैं अपने सभी ब्रेस के साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि अचानक आपसे मिलने का मौका मिला है और कल राज से ही या कल शाम से या पहले से ही पूरे देश के लोगों को चिंता थी और हाली में जो अख़ारों में पढ़ने का वो मिलना था सोशल मेडिया पे जो बाते चल नहीं थी और चुनाव बहुत करीब आ गया है उस समय दिस्चस्पी और बढ़ देई भारती जन्ता पार्टी बुद्दों के अलाबा बहुत अलग तरह से तयारी करती है जो अलग तरह के तयारी होती थी उसके बारे में हम लोग चर्चा करते थी लेकिन कोई बात एसी नहीं केह पाते थे जिस पे जंता को ज़्यादा भरोसा होता जो बात इलेक्ट्रोल बॉन की आई है इलेक्ट्रोल बॉन काले धन को सफेद करने की भाजपाई गारंटी है इलेक्ट्रोल बॉन को ले करके बहुत चर्चा हुई है और उसको कभी कभी ये कहा जाता है कि चंदा है लेकिन भाजपा के इस सरकार में ये चंदा नहीं है ये बसूली है जिन्होंने केंज सरकार की एजनसी ED, Income Tax, CVI के डर से इलेक्टर बॉंड दियें दरसल वो बसूली है सही माइनों में चंदा तो उन्हीं को मिला है जिनकी सरकार नहीं है जो काम नहीं करा सकते हैं लोन माफ नहीं करा सकते हैं या सरकारी ठेके नहीं दिलवा सकते हैं भारती जन्ता पार्टी को जो चंदा मिला है वो ED, CVI, Income Tax को ये लो करके बसूली है ये और इसका असर देखिए आप जिन प्राइवेट कंपनियों से इलेक्टरन बॉर्ण्स इतने बड़े पैमाने पे लिए हैं पैवेट नौकरी करने वाले सोचें कि अगर ये चंदा नहीं दिया गया होता तो इस लाव के हिस्से से कंपनी वाले अपने इंप्लॉईस की सेलरी बढ़ाते बोनस देने के काम मिलाते और ज्यादे लोगों को नौकरी देने के काम करते भाजपा सरकार पीडिये के हग का आरख्षण मानने के लिए सरकारी नौकरी खतम कर रही है और प्राइवेट वालों का सारा प्रॉफिट इलेक्ट्रोल बॉन्ड के माद्यम से हजम कर जा रही है शायद यही देश में नौकरी के संकट का सबसे बड़ा कारण इसलिए बिरोजगारी की समस्या का समधान तभी निकलेगा जब खाओ पार्टी भाजपा हटेगी और जिस तरह के आखड़े आ रहे हैं उससे लगता है कि भारती जनता पार्टी खाओ पार्टी है यह बात हम पहले भी जानते थे अब तो यह सिद्ध भी हो गया है इसलिए हम लोग बहुत पहले से कहा करते थे कि भाजपा हटाओ नौकरी पाओ अब तो यह नारा हर युबक युबती की जवान पर पहुंच गया है भाजपाई नों ने कहा था कि ना खाएंगे ना खाने देंगे यह बहुत नारा चलाये था भारती जनता पार्टी ने भाजपाई जहां जाते थे ये कहते दे भाजपाईयों ने ये कहा था और नारे लगा करके कहा था ना खाएंगे ना खाने देंगे ये तो नहीं कहा था कि ड़का रहेंगे नहीं परिवार वाले सोचें कि वो आज महंगाई का सामना कर रहे हैं उसका कारणवी भाज़पा के द्वारा लाए गए यही इलेक्ट्रोनल बॉंड है क्योंकि इससे कंपनियों पर दवाब पड़ता है और वो दाम बढ़ाने पर मजबूर होते हैं और इसी बहाने कुछ लालची वेपारी कारोबारी मुनाफ़ा खोरी में लग जाते हैं कारवारा लाए गए यही इलेक्ट्रोन बॉंड भष्टाचार का कारणवी है जी एस्टी में टेक्स की चोरी करने के लिए जो वेपारी और दिकारी मजबूर है वो भी भाज़पाईयों की बसूली के शिकार है भाजपाई नेता लोग कहते हैं बाजपाई नेता लोग कह पार्टी खाते में चला जाता है तो फिर हमारे खर्चे कैसे चलेंगे इसलिए वो कारवारियों और दुकंदारों और ठेकिदारों से सबसे अलग की बसूलते हैं उनसे भी बसूलते हैं इन सब कारों से उत्पादों में प्रोडेक्स की कॉलिटी गिरती हो और निर्माण कारेवाद दूसरे ठेकों की गुर्वत्ता भी कुल मिलाकर भाजबा के दौरा लाए गए इलेक्टरल बॉन के बारे में यही कहते हैं कि इलेक्टरल बॉन बिरोजगारी महंगाई और भश्राचार की भाजबाई गारंटी है इलेक्टरल बॉन जनता के सोशड की भाजबाई गारंटी है इलेक्टरल बॉन यवाओं के भविस्ट को मारने की भाजबाई गारंटी है इलेक्ट्रोल बॉन्ड आम जनता के दुखदर्द और दमन की भाजबाई गारंटी है इलेक्ट्रोल बॉन्ड बिरोजगारी महेंगाई व्यवस्टाचार की जड़ में होने की वज़े से 90% जनसंख्या वाले पीडिये की प्रतार्णा की भाजबाई गारंटी है इलेक्ट्रोल बॉन्ड अर्थववस्टा और बेंकिंग सिस्टम को भर्ष बनाने की भाजबाई गारंटी है इलेक्ट्रोल बॉन्ड चुनावां को अत्याधिक महेंगा बनाकर इमानदार राजनित्यकों को चुनावां में हिस्ता न ले पाने की भाजबाई गारंटी है बाजबाई गारंटी है इलेक्ट्रोल बॉन समाचा तंत्र और लालची मीडिया को ग्लेमर से जोड़कर महंगा बनाकर जूटी खबने फिलानेवा भाजबा की अपनी नकारत्मक संकीन विवाजनकारी विचाधारा को प्रचारित प्रशारित करने के देश के महौल में आपस डर और अविश्वास का जहर घोलने की भाजबाई गारंटी है इलेक्ट्रोल बॉन के इनकी शक्तियों का दुरिप्योग और लोगतंत को ठेंगा दिखाने वाले दल बदल के लिए पैसे जुटाने और रान्यतिक वतावरण को प्रदूसर करने की भाजबाई गारंटी है इलेक्ट्रोल बॉन्ड विश्वर में भर्ष्ट्याचार के इंस्ट्यूशनल बना करके प्लैंड वे में पैसा खट्टा करने की नई साजिश और चाल के रूप में स्थाबित करके दुनिया भर में देश की इमांदार और लोगतंतिक छवी खराब करने की भाजबाई गा गारेंटी है और अंत में मैं कहूं इलेक्ट्रोल बॉन्ड महा घुटालों का सुप्रीमों है और जंता में ये गारेंटी के इस बार भारते जंता पार्टी जा रही है ये बहुत सारी जानकारी अब आ रही है देखिए मैं क्या कहता था आपसे याद है आपको हमारे बारे में क्या क्या कहा था भाजबाई उने जब वैक्सिन वाली बात आई थी अब सुना है जो आखड़े आरे हैं जो सूची में चीज़ें आ रही है वैक्सिन कंपणी ने कोई वैक्सिन दिया हुने इलेक्टरोल बॉन्ड के नाम पर कितने करोड की है वो सोचिए आप वैक्सीन लगवाने वाली कंपनी से पांसो कोड रुपे लिए इसलिए जबर्दस्ती हमें और आपको वैक्सीन लगवाई जा रही थी हम तो बच गए बाकी जनता सब लिए लग गई इन पर भी बड़ा बड़ा पैकेज पहुचा है इनने भी इलेक्टरॉल बॉन्ड के बहाने बहुत बड़ा पैकेज मिला है और गई मोकों पर का एक चैनल है ये सुबह उठता है तो हमारे खलावी चलाता है अभी तक सबसे निगेटिव न्यूज इस चैनल ने चलाई है ये चैनल हमारे साब ये न्यूज 18 को पता नहीं क्या बुखार है एलेक्टर पॉन्ड कम मिलें क्या आपको या आपको चंदा कम मिला है ये मैंने सुना है अभी मुझे पुते जानकारी नहीं है कि सबसे ज़्यादा खिलाफ कोई खबर चलाता है तो सबसे ज़्यादा है हमारा इंवित्र चैनल है इसलिए बहुत सारी जानकारी मिल लहीं है और सोशल मीडिया पे चल लहीं है मुझे उम्मीद है हमारे पतकार साथी भी जिस तरीके से और लोगों के पीशे पढ़ जाते थे इस बार इलेक्टरोल बॉंड की पीशे पढ़ गर के सच्चाई जन्ता तक पहुचाएंगे जो लोग दावा करते थे और जो पार्टी वे डिफरेंस की बात करते थे जो लोग जन्ता को धूखा देते थे ये बड़ी बड़ी एजन्सियां दूसरे बिपश के निताओं को बदराम करने के लिए उनको ड़नाने के लिए और उनकी च्छब जन्ता में खतम हो जाए खराब हो जाए उन एजन्सियों का इस्तिमाल करते थे और वही एजन्सियों का इस्तिमाल कर रहे हैं बड़े बड़े उद्योग पतियों से बसूर ले के लिए तो सोचिए कोई कल्पना कर सकता है कि आपकी एजेंसियां विपर्ष को परिशान करने के लिए विपर्ष को बदनाम करने के लिए और खुद के लिए एलेक्टरॉल बॉंड लेने के लिए इस्तिमाल कर रहे हैं ऐसा दुनिया के लोगतंत्र में नहीं होता होगा यह लोगतंत्र को जिस तरीके से अपमानित करने का काम किया है और बावासाव भीम्रा मिडगर जी के दिया हुआ समिधान उसको खत्म करने की साज़ शल्ले है चुनाओं से पहले ये जो बाते आई है ये जनता इस वार भारती जनता पार्टी को उखार फेकेंगे अब ये तो नहीं पता है कहां से लीक हुआ है लेकिन लीक हुआ है कितना बड़ा गोटाला है मैंने क्या कहा बहां गोटाले का सुप्रीमो है ये अब देखते हैं कि आप लोग कितना इसमें जनता तक बात पहुचाते है तो आप जीम्स बॉंड बनिये लेक्टरल बॉन्स के लिए क्यों इस टॉपिक को इधर दर ले जा रहे हैं आप नहीं ये जेम्स बॉंड बन जाएंगे अब क्या चीज़ एक मीडिया कंपमी में भी एलेक्शन बॉंड खंगा है वो इसलिए कि आप लोगों में बांट सकें मुझे जानकारी नहीं है लेकिन मैंने जैसा कहा कि विबख्ष को अपमानत करने के लिए उनको डराने के लिए इन एजेंसियों के इस्तमाल होता आया है और कोई उत्तव परदेश में पहली बार्डी हो रहा है महरास्त रहें जितने भी नेता पार्टी छोड़के गए या और जगह प्रदेश हैं वहां पर जिन जिनके खिलाफ एजेंसियां काम कर नहीं थी जैसे वह भारद्य जिनता पार्डी में शामिल हुए एजेंसियों ने उनको परिशान करना उनके खिलाफ कारवाई करना रोगती है इसके बारे मुझे कुछ जानकारी नहीं और ये लेक्टर बॉंड्स पर आप क्या राय देना चाहते हैं ये बीजेपी के लिए लेक्टर बॉंड्स की शौकिंग न्यूस है इस शौकिंग न्यूस को ये किसी भी ब्रेकिंग न्यूस से दबानी सकते हैं बहुत जानबूश करके जिसने रमजान शुरू हो रहे थे हमारी जो भारत की संस्किती है जो हमारे भारत की पैचान है मिली चुली संस्किती आपस में जो एक दूसरे गंगा जमनी संस्किती के पहाने सहरे जोडते हैं जान बूश करके उन्होंने उसी दिन तेगिया चिड़ाने के लिए कई मुस्लिमों कारकरताओं को हाउस अरेस्ट किया गए है कब यह केवल बोट के लिए केवल यह बोट के लिए कैसे माहौल खराब हो कैसे नफरत फैले कैसे खाई पैदा हो उससे कैसे पॉलिटिकल लाव लिया जाए बोट के लिए लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह लेक्ट्राल बॉंड का है ये तो आपको सोचना चाहिए कितने हजार क्रोड का है और तब है जब सरकार में लोग बसूली करने है चंदा लेना इलेक्शन कमीशन का एक अपना तरीका है जो गाइडलाइन पॉलिटिकल पार्टेस के लिए है लेकिन बसूली के लिए गाइडलाइन थोड़ी है बसूली यह तो एजनसिया है तो बीजेपी के लोग जो अपने आप दावा करते थे क्या ये सच्चाई सामने नहीं आ गई किसका उच्वल कुमार का ये आज बात मत करो फिर कर लेना कभी बात मैं अपने प्रेस के साथियों का धन्यवाद देना चाहता है अभी तो और जानकारी मिलेगी कहाँ कहाँ घूम के आई है कोई नया गाना आया हो तो प्रेस को सुना दो और पूरी जानकारी जनता तक पहुँचे ये हमारी और आपकी कोशिश होनी चीए जितनी जानकारी जनता को सची पहुँच जाई ही उतना ही हमारा लोकतन मजबूत होगा